Hey guys, welcome to Physics in Playground. पिछले वीडियो में आप लोगों को 70 डेज 80 डेज का शेड्यूल मिला था और अब भी आप लोगों को 24 आवर्स का स्टडी टाइम टेबल मिलेगा, समझे। तो इसमें है क्या चाहिए, ऐसा नहीं बोलूँगा कि यही सब कुछ है, इसके साथ ही आप लोग पढ़ाई करो और यही शेड्यूल है आप लोगों का टाइम टेबल नहीं है, चेपना नहीं है या कुछ भी। सबका अपना पर्सनल लाइफस्टाइल होता है और सबका अपना अपना सारा कुछ होता है, समझे। जैसे मेरा भी ये खुद मैं खुद नहीं फॉलो करता हूँ, मेरा ये सामने नीचे लिख के रखा हूँ। और ये भी कब छुट्टियों के टाइम में, ऐसा नहीं है कि इलेवन थर्टी ओ क्लॉक से वन वन टेन तक पढ़ना ही है। मैं भी इस टाइम में ओ आर में हूँ, ओ आर मतलब ऑपरेटिंग रूम, अब यहाँ पे ओ टी वगैरह बोलते हैं, हॉस्पिटल समझ लो नॉर्मल, समझे। फिर खाना बनाने का अलग टाइम, सारा कुछ कभी भी कुछ भी हो सकता है। खुद का कुक मैं हूँ, खुद का अपना कुकिंग मुझे खुद ही करना होता है। तो अपना अपना आपके साथ जो भी आप हॉस्टल में रहते होगे, लॉज में रहते होगे, कौन कहाँ रहता है, कैसा क्या सिस्टम है, उस हिसाब से आप लोग बनाना। मेन इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको ट्वेल्व आवर स्टडी करना ही करना है। ये अगर सत्तर अस्सी दिन सही से कर लेते हो तो पूरी लाइफ आपकी अच्छे में बीतेगी, समझे। सेवन आवर्स सोना ही सोना है, ये तो कंपलसरी है। टोटल हो जाते हैं नाइनटीन आवर्स। अगर पाँच घंटे जो है उसमें भी आप लोग चाहते हो तो दो घंटे और सो लो। सोना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। Seven to eight hours per day आपको सोना ही चाहिए, समझ रहे हो ना। क्योंकि पढ़ते जाओगे पढ़ते जाओगे, अगर पढ़ाई लिखाई कर रहे हो और सो ढंग से नहीं रहे हो तो फिर वहाँ पे प्रॉब्लम आएगा। क्या प्रॉब्लम आएगा आपका? Cerebrum, cerebellum, hind brain, mid brain, fore brain कुछ काम नहीं करेगा। जब तक काम नहीं करेगा मेमोरी में जाएगा नहीं। और आपको ऐसा पढ़ना है कि कुछ चीज़ें याद भी करना। बायो में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आएंगे जो कि आपको याद करके ही वहाँ लिखना पड़ेगा, समझ रहे हो ना बातों को। तो इसलिए सोना इंपॉर्टेंट है। बाकी का पाँच घंटा बचता, पाँच घंटा में जो करना करो। ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं, नाइनटीन आवर्स का ये रहा, फाइव आवर्स बचते हैं। फाइव आवर्स में आपका जो आप कर सकते हो वो करो। सोना है तो उसमें भी एक घंटा सो लो, खेलने जाते हो तो खेलो, जो करना करो। अब करना क्या है, इसके हेल्प से आप अपना प्लान करो। अगर मॉर्निंग में सही से आप लोग सारा कुछ कर लेते हो, दिन अगर अच्छा हो गया ना, वो बोलते हैं यूएस से लेकर के हर जगह बोलते हैं, अगर दिन सही से निकल गया तो समझो कि वो पूरा का पूरा दिन आपका ठीक जाएगा। Twenty four hour, twenty four hours में ना सबसे इम्पोर्टेंट होता है दिन का पाँच बजे से लेकर के शाम के छः बजे का टाइम, ये सबसे इम्पोर्टेंट। अगर वो सही से निकल गया तो आउटपुट पक्का है कि अच्छा आएगा। तो मॉर्निंग में फाइव ओ क्लॉक उठ जाओ और चार बजे तक का शेड्यूल है, दो दो घंटा दो दो घंटा करके पढ़ना है। एट आवर्स इधर कंप्लीट हो गए, शाम में छः से दस पढ़ो, चार घंटे इधर, समझे। अब अपना अपना है भाई, मेरा ये टाइमिंग है सारा कुछ। रात एक बज जाता है कभी कभी, कभी कभी दो। हाँ, बाहर रहता हूँ तब वहाँ पे दो पक्का है, इंडिया का टाइम से समझो कि दिन हो रखा होता है, दिन नहीं मतलब अभी लोग जग रहे होते हैं, इस टाइप का बोलना चाहिए। ये नहीं कि मॉर्निंग का पाँच बज रहा, <coughs> समझे? तो ऐसा है। सो अपना बनाओ टाइम टेबल और इस पे पढ़ाई करो, क्योंकि इतना जो सिलेबस है ना, ये सिलेबस एम ही नहीं कंप्लीट होगा, इसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा। और बारह से दस घंटा चाहिए ही चाहिए, सेल्फ स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट है। सो एट द एंड सिर्फ दो चीज़ें याद रखना, सोना तो अच्छे से है, और दूसरा जो भी मॉर्निंग का टाइम है उसे ज़्यादा अच्छे से यूटिलाइज़ करो। मॉर्निंग का टाइम अगर आप अच्छे से यूटिलाइज़ कर लेते हो तो समझो कि आपका पूरा का पूरा दिन अच्छे से जाएगा। So thanks and best of luck for your exam. अगर फॉलो कर सकते हो तो इसे करना, नहीं तो खुद से बना लेना। और उसमें सिर्फ ध्यान एक चीज़ रखना कि मॉर्निंग का अगर टाइम सही से कर लेते हैं तो पूरा कवर हो जाएगा आपका। ट्वेल्व आवर्स बहुत ईजिली कर लोगे, क्योंकि पढ़ना इतना पड़ेगा, अगर इतना अच्छे से कवर करना है तो इतना पढ़ना पड़ेगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।